नमस्कार, मैं हूं अरुण उनियाल। Surya Samachar देख रहे हैं आप और आज की खास इंटरव्यू में हम बात करेंगे एक ऐसे चेहरे की। एक साल के छोटे से अंतराल में उन्होंने अपने बेलाग और बेखौफ राजनीति का चेहरा बना दिया है। वो राजनीति का चेहरा जिसको आज देश के अंदर एक बड़ी चुनौती मिस्टर भरोसेमंद बनने की है। वो भरोसा जिसे देश के अंदर कांग्रेस की गारंटी के रूप में देखा जा रहा है और उसके साथ ही राज्य के जनता के लिए भी भरोसा कि आखिर कांग्रेस अपनी गारंटियां पूरा करती है। जी हां, हम बात कर रहे हैं हिमाचल के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह ठाकुर का। एक साल उनकी सरकार का पूरा हो गया है, लेकिन ये मिस्टर भरोसेमंद बनने की चुनौती उनके सामने बहुत बड़ी दिखाई दे रही है। अ, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह ठाकुर, सबसे पहले सु-, अ, Surya Samachar में आपका बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद।
एक साल आपका पूरा हो गया, लेकिन एक, अ, मिस्टर भरोसेमंद बनने की बड़ी चुनौती आपके सामने इसलिए है क्योंकि जिन गारंटियों का दावा और वादा कर कर कांग्रेस चुनाव लड़ रही है, उसको पूरा करने की एक बड़ी जिम्मेवारी सुखविंदर सिंह सरकार की।
देखिए, हमने तो पहली कैबिनेट से ही जो कांग्रेस सरकार ने गारंटी दी थी उसको पूरा करना शुरू कर दिया है। और सबसे पहले हमने कहा था, हमारी पहली गारंटी में था, जो भी सरकारी कर्मचारी है, अधिकारी है, और निश्चित रूप से जो, अ, जिन्होंने हिमाचल में विकास की गाथा लिखी है, उन्हें ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत लाया जाएगा। और हमने पहली कैबिनेट में पूरा कर दिया। सबसे बड़ी गारंटी तो वो थी। और पिछले कल ही तीन आईएएस ऑफिसरों ने भी हमारी उस ओपीएस की स्कीम को मा-, मांगा और हमने उनको भी दे दिया। तो इस तरह धीरे धीरे हम जो भी सरकारी कर्मचारी ओपीएस की गारंटी की बात करते हैं या भारतीय जनता पार्टी के लोग इस प्रकार की बात करते हैं गारंटियों की, तो उनको ये बताना चाहिए कि क्या जयराम ठाकुर जी या क्या अनुराग ठाकुर जी ये बोलेंगे कि ओपीएस जो सरकार कांग्रेस पार्टी की पहली गारंटी है वो पूरी हो गई है या नहीं पूरी है। यही बोल दे कि ये दोनों यही बोल दे कि कांग्रेस सरकार की जो पहली गारंटी ओपीएस की है वो अभी तक पूरी नहीं हुई है। ये बोल रहे।
ओ-, ओपीएस एक बड़ा मुद्दा रहा, लेकिन कांग्रेस के, अ, आ, ये जो पांच राज्यों के चुनाव के नतीजे हैं, उन्होंने कांग्रेस की गारंटियों को खारिज कर दिया, आपको ये लगता है या क्या वजह रही हो?
देखिए, कांग्रेस की गारंटी, गारंटियों को खारिज नहीं किया। हमारे तो चुनाव नहीं थे, हमारे क्या चुनाव थे? हम वो चुनाव से एक साल पहले करते, हमने चुनाव से एक साल पहले करते, हमारे चुनाव तो दो हज़ार सत्ताईस में होना, हम छब्बीस में करते।
लेकिन चुनाव
लेकिन एक विश्वास था कि ये सरकार आएगी और पहली कैबिनेट में सरकारी कर्मचारी अधिकारियों को ओपीएस देगी। वो विश्वास हमारा लोगों के बीच में था।
हमारी सरकार ने जो वहाँ जहाँ चुनाव हुए वहाँ गारंटियाँ बात नहीं थी, वहाँ थोड़ी बहुत एंटी इनकम्बेंसी थी, थोड़ी बहुत टिकट का डिस्ट्रीब्यूशन गलत था, जिसके कारण ये नुकसान हुआ।
लेकिन प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं मेरी सबसे बड़ी गारंटी, क्या सुखविंदर सिंह सरकार के ऊपर जो एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है, आपने सत्ता तो पाली, गारंटी के नाम पर सत्ता तो पाली, क्या सुखविंदर सिंह सरकार देश के अंदर कांग्रेस की वो बयार बदलने की कोशिश करते हुए नजर आएंगे? एक साल का आप अरसा पूरा कर रहे हैं, आ, आप धर्मशाला में अपना एक जलसे के रूप में भी जाएंगे, भरोसा क्या देंगे? ये ग्यारह तारीख को आखिर सुखविंदर सिंह सरकार जनता को और देश की राजनीति को भरोसा क्या देंगे अपने आला कमान के नेताओं के सामने?
नहीं, मैं आला कमान के नेता आएंगे नहीं आएंगे वो तो अलग बात है, लेकिन मैं हिमाचल की जनता को ये भरोसा देना चाहता हूँ कि हम सत्ता में सत्ता सुख के लिए नहीं आए, व्यवस्था परिवर्तन करने के लिए आए हैं। एक साल में हमने व्यवस्था को परिवर्तन किया। दकियानुसी कानून के हिसाब से रूटीन्स गवर्नमेंट चलती थी। कभी ऐसा होता था कि ये सरकार आई और दूसरी सरकार आई, चालीस साल से ऐसी व्यवस्था चल रही थी, हमने बदल दी है वो। हम लोगों को ये विश्वास दिलाने की चाहते हैं कि जब आप पर मुसीबत आई, जब आप पर आपदा आई, भारतीय जनता पार्टी के लोग विधानसभा में तो चर्चा करते रहे, लेकिन विधानसभा में जब प्रस्ताव को आपकी सहायता के लिए खड़े होने की बात आई आपदा प्रभावित परिवारों के साथ, तो वो खड़े नहीं हुए। तीनों सांसद जो यहाँ से चुनकर गए, तीनों सांसद जो यहाँ से चुनकर गए, उन्होंने कभी आपदा प्रभावित परिवारों के लिए अपने गृह मंत्री से मिलकर बात की कि इनकी इनको सहायता दी जाए, प्रधानमंत्री से मिले, किस लिए वो चुनकर जाते?
लेकिन नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर कह रहे हैं कि मैं तो दिल्ली लगातार दौड़ पे रहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जगत प्रकाश नड्डा, वो यहाँ पर आए, नितिन गडकरी यहाँ पर दूत बनकर आए। आपको नहीं लगता कि इन नेताओं की शिरकत,
नितिन गडकरी जी ने जो घोषणा की वो भी नहीं मिली, जो उन्होंने कह कर गए वो भी नहीं मिला। अब जयराम ठाकुर जी वहाँ हमारी आपदा प्रभावित के लिए जो स्पेशल रिलीफ पैकेज था उसको दिलाते या उसको रुकवाने जा रहे थे? मैं तो ये पूछता हूँ अभी तक क्यों नहीं मिला हमको?
आपको लगता है केंद्र का सहयोग आपको जिस तरह से मिलना चाहिए था वो नहीं मिला, जबकि भाजपा के नेताओं का कहना है, खुद केंद्रीय मंत्री हैं अनुराग ठाकुर,
नहीं, हिमाचल के भाजपा के नेता जो कह रहे हैं वो बताए तो सही कि क्या मिला है।
अनुराग ठाकुर तो खुले तौर पर
आप ही की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर के बोलते क्या मिला है, वो तो आगे बोलते गारंटियां फेल होगी।
आठ सौ करोड़ वो कहते हैं आपदा प्रबंधन का मिल गया, वो कहते हैं चार हजार करोड़ रुपए का जो है वो नितिन गडकरी वादा कर कर चले गए।
आठ सौ करोड़ आप दो, आप मुझे बताइए, वादा करके चले गए, मिल तो जाए। और जो आठ सौ करोड़ रुपया मैं एक बताना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी की जो पिछली नल, जो सरकार थी जो लोगों को ठगती आई, उनकी गलती ये थी कि दो हज़ार बाईस तेईस का जो डिजास्टर का फंड बजट का होता वो भी नहीं लिया था। हमने दो सौ करोड़ वो भी निकाला पिछला दो हज़ार बाईस तेईस का। तेईस चौबीस में हमारी जुलाई में डिजास्टर की किस्त थी, वो एक वो मिली, और एक एडवांस किस्त होती है दिसंबर में जब कोई है, हर हर राज्य को मिलती है, चाहे डिजास्टर आए ना आए, वो एडवांस किस्त दी इसके अलावा। और एन डी आर एफ का जो पैसा हमारे को आया दो सौ करोड़ रुपया, वो एडवांस किस्त है, वो वापस जानी है।
तो अब तो हम इनसे स्पेशल रिलीफ पैकेज नहीं मांग रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जो हमारा क्लेम बनता, क्लेम है वो मिलना ही है, जिसको पीडीएनए बोलते हैं, पोस्ट डिजास्टर के बाद जो पीएनडीए होता है वो मिलना है, तो वो हमको मिलना। मैं तो उस बारे में मिलने जाऊंगा बात।
सुक्खू जी, लेकिन एक बड़ा बड़े बड़ा एक बहुत बड़ा नाम है, खुद भाजपा का चेहरा है शांता कुमार, वो खुद कह रहे हैं मुझे भी ये समझ नहीं आ रहा कि सच कौन कह रहा है। आप अपनी बात कहते हैं, उधर से भाजपा के नेता अपनी बात कहते हैं, आखिर इस मामले में कि केंद्र का सहयोग नहीं मिला, सच क्या है?
देखिए, सर्च तो आरटीआई ले लीजिए, मैं अगर झूठ बोल रहा हूँ और क्या कह सकता हूँ। शांता कुमार जी को मैंने बताया, शांता कुमार जी ने ठीक बात की कि हम बोल रहे कि हमें आ, पैसा नहीं मिला, बीजेपी बोल रही पैसा आ, हमें पैसा मिला, उनकी बात सही है, लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि हमें पैसा मिला कहाँ? नो, कोई स्पेशल रिलीफ पैकेज मिला? नहीं मिला। ये मैं कह रहा हूँ, मैं एक जिम्मेवार कुर्सी पर बैठकर ये बात कह रहा हूँ तो सही बात कह रहा हूँ। और अब हमारा जो क्लेम है जो सतानवे सौ करोड़ रुपए का मिला, मैं तो कह रहा हूँ उसमें से हमको साढ़े चार हज़ार करोड़ ही मिल जाए, वो भी मिल जाएगा तो अच्छा।
जनता भरोसा करेगी?
जनता को भरोसा हमारी कार्यप्रणाली पर है। जनता ने बोला कि आपदा में इन लोगों को कोई केंद्र से सहायता नहीं मिली, जबकि उनको देनी चाहिए थी। केदारनाथ में दी उन्होंने, भुज में दी, स्पेशल रिलीफ पैकेज देना चाहिए था, लेकिन मैंने देखा कि वो अगर देना नहीं चाहते तो हमने अपने संसाधनों से आपदा प्रभावित परिवार जिनके सोलह हज़ार घर नष्ट हो चुके, चार हज़ार घर पूरी तरह नष्ट हो चुके हैं, तेरह हज़ार घर आंशिक रूप से बह टूट चुके हैं, उनकी जो पशुशालाएं हैं वो टूट चुकी है, पशु बह चुके हैं, मृत्यु हो चुकी है कई घरों से, हम खड़े हुए। मैंने नियम बदल दिया, कानून बदल दिया। आज भी आपदा राहत परिवारों को केंद्र सरकार के कानून में पूरा मकान नष्ट होने पर डेढ़ लाख रुपया मिलता है, हमने सात लाख रुपया दे दिया, बांट भी दिया, पहली किश्त चली भी गई, और उसके बाद उनको पानी का कनेक्शन, बिजली का कनेक्शन दो सौ अस्सी रुपये प्रति बोरी सीमेंट के हिसाब से वो भी उपलब्ध कराएगा। तो आपदा प्रभावित परिवारों को हमने सब कुछ बांटा। और हमें आपको मैं बता,
लेकिन आपने ऐसा क्यों किया सुक्खू जी? आपने तो अपनी जो आय का है वो भी पैसा दे दिया, क्या ये सिर्फ अपने चेहरे को या अपनी छवि को चमकाने के लिए था?
आप कोई अपना घर का पैसा मैंने छवि को चमकाने के लिए दिया, तो कोरोना काल में जब जयराम ठाकुर जी मुख्यमंत्री थे तो भी तो मैंने अपने ग्यारह लाख रुपए अपनी एफडी तुड़वा के दिए थे। तो ये चीज़ें आपका कहना है।
ये भरोसा बनाने की बात है, ये दूसरों को लीक से हटकर काम कर।
नहीं, तब तो मैं मुख्यमंत्री नहीं था, तब तो मुझे पता भी नहीं था मुख्यमंत्री बनने की बात है। इक्यावन लाख रुपए देता कोई भरोसा जताने के लिए? आप भी दीजिए, आपने कितना दान किया आपदा में? वो इसलिए दिया जब छोटे बच्चे गुल्लक लेकर आए, स्कूल के बच्चे छोड़ चाहे दस हज़ार दे रहे थे, पाँच हज़ार देते, मेरे मन में भी भाव था और मैं अभी से नहीं करता, स्कूली स्कूली जीवन से करता हूँ। आप मेरा अकाउंट पता कर लेना, मैं कितने साल से विधायक हूँ, मेरे अकाउंट के पूरे अकाउंट का पता कर लेना, उसमें कितना पैसा होता है आपको पता लग जाएगा। भरोसा का नहीं, जब प्रदेश पर इतिहास की सबसे बड़ी आपदा आई है, प्रदेश के सबसे बड़े मुखिया का दायित्व बनता कि उसकी जो क्षमता थी, मैंने क्षमता से बढ़कर अपनी सारी पूंजी उनको दे दी।
अच्छा, लीक से हटकर आप काम करते हैं, बिल्कुल अलग तरीके से काम करते हैं, इसीलिए हमने कहा कि बेखौफ और बेलाग राजनीति आप करते हैं। लेकिन सुक्खू जी, एक सवाल आपसे मेरा ज़रूर है, आ, ये जो मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश के जितने भी होते हैं वो लगातार एक बात को करते आए हैं, किसान का बेटा बन गया, गरीब का बेटा बन गया। आ, ये चेहरे नेताओं की जो मुख्यमंत्री बनने के बाद की छवि है, आपको लगता है कि आप जिस तरीके की राजनीति
देखिए, कोई छवि बनाने की बात नहीं है, हमें अपने काम से छवि बनानी है। किसी का भी बेटा हो, हम राजनीतिक परिवार से तो आए नहीं है, हमने तो काम करके अपने लोगों के बीच दिलों में जगह बनानी है। हमें एक बार मौका मिला है, हम बनाएंगे और कार्य करेंगे।
जो एक सवाल सिर्फ कांग्रेस की राजनीति का ये है कि मंत्रिमंडल का विस्तार करने को लेकर आपके साथ जो है वो लगातार सवाल पूछे जाते हैं। मंत्रिमंडल विस्तार आपने कहा इसी साल होगा, ये इसी साल क्या यही मंच होगा ग्यारह तारीख का जो अभी आ रहा है?
इसी साल होगा, वो आज पहली बार तो मैंने कहा कि इसी साल होगा।
इसी साल मंत्री बन जाएंगे।
और जैसे ही बन जाएंगे मंत्री, आपको पता लग जाएगा। और मंत्रिमंडल से पहले सभी पत्रकारों को हम निमंत्रण देंगे कि आज मंत्रिमंडल का विस्तार है।
कांग्रेस के अंदर की ये जो गारंटी का भरोसा आप ग्यारह तारीख को जनता को देंगे, उससे लगता है आपके पाँच साल की जो गारंटी पूरा होने के बाद
देखिए, देखिए, जब ये गारंटी पत्र था बन रहा था, मैं तो चेयरमैन कंपेन कमेटी था, पीसीसी प्रेसिडेंट थे, सीएलपी थे, हम सब लोग थे। तो हमने उस जब गारंटियां थी तो दस गारंटियों में तीन गारंटियां मैंने पूरी कर दी, और ये जो बाकी की गारंटी है ये चार साल में पूरी करनी है। कहीं लिखा है किसी गारंटी के पत्र में कि एक साल के अंदर सारी दस गारंटियां पूरी करनी है? चार साल में पूरी करनी है। हमारी सरकार के अगले इलेक्शन से पहले सभी गारंटियां पूरी होगी।
ये भरोसा मतलब आप जनता को भी दे रहे हैं, ये करेंगे।
भरोसा नहीं करना है, हमने कार्य करना है, करेंगे। और इसमें इस समय तो हमें भारतीय जनता पार्टी ने जैसी हमारे को आर्थिक बदहाली के दौर पर पहुंचा कर रखा है, उसके लिए कोई कसूरवार नहीं है।
तो
ये चालीस साल पुरानी व्यवस्था ही कसूरवार है। कर्ज पर लेते जाओ, कर्ज लेते जाओ। आज ये हो गया कि हमें जो इस साल का कर्ज है वो छियासठ सौ करोड़ रुपए ही मिल रहा है। पिछले साल जब चुनाव थे, भारतीय जनता पार्टी ने चौदह हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज लिया। तो जो बाद बाद के तीन महीनों का जो कर्ज अप्रूव हुआ था, जिनको ये बोल रहे हैं, वो कर्ज तो आपके समय लिया हुआ है। हमारे को तो छियासठ सौ करोड़ रुपया मिला है अभी तक।
नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं कि एक साल के अंदर दस बारह हजार करोड़ रुपए का
अपना कर्ज भी हमारे सिर पर डालना चाह रहे तो डालते रहिए, ठगते आए आप और ठग लीजिए।
एक अंतिम सवाल आपके साथ, आ, क्योंकि जब आप वहां पर जाकर कांग्रेस की राजनीति के चेहरे बनकर ग्यारह तारीख को आ, आप जब ये ऐलान करेंगे, आ, एक एक सीधा एक सीधा सा और साफ गोई से हम आपसे जवाब चाहते हैं, मंत्रिमंडल के विस्तार ने या कांग्रेस की राजनीति के अंदर आपके लिए कोई परेशानी खड़ी की है कि सब एकजुट?
मैं कभी नहीं, मैं धन्यवाद करना चाहूँगा प्रतिभा सिंह जी का।
और हम दोनों के, हम दोनों ने बहुत अच्छा काम किया। हमने कारपोरेशन इलेक्शन में ऐतिहासिक जीत हासिल की और हम इकट्ठे मिलकर एक कार्य कर।
ऑपरेशन लोटस की बात बार बार नेता प्रतिपक्ष की तरफ।
अच्छी बात है, ऑपरेशन ऑपरेशन लोटस के लिए तो हमने मंत्रिमंडल छोटा रखा है ताकि जो नाराज़ लोग हैं वो उनसे संपर्क करो। एक साल से तो संपर्क हुआ नहीं। दूसरा, एक महीने मैंने कैबिनेट नहीं बनाई, मैं और मुकेश अग्निहोत्री जी थे, दोनों थे। हमने बोला, वो उस समय भी कहा कि हम ऑपरेशन लोटस करेंगे, तो वो भी नहीं किया इन लोगों ने, इनको करना चाहिए था। और एक बात सुनिए, हम सत्ता में सत्ता सुख के लिए नहीं आए, व्यवस्था परिवर्तन करने के लिए आए हैं। मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूँ, ये सिर्फ अपन लोकसभा चुनावों के मद्देनज़र ऑपरेशन लोटस की बात इसलिए करते हैं ताकि उनके जो कार्यकर्ता अभी छिटक रहे हैं, उनके कार्यकर्ताओं में जो जोश की कमी है, उनको सत्ता का लालच दिखाकर कि हम सरकार तोड़ सकते हैं, तब वो जोड़ने की कोशिश करते हैं और इसलिए वो दिखाते रहे। और दूसरी बात है, बेचारे जयराम जी और अनुराग, ये जो हमारे बिंदल है, बिंदल जी, इनमें अपनी अस्तित्व की लड़ाई चल रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक साल आपने पूरा किया, हम शुभकामनाएं आपको देते हैं कि आप मिस्टर भरोसेमंद का चेहरा बनकर हिमाचल की राजनीति में उभरे।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह ठाकुर। मिस्टर भरोसेमंद बनने की जो एक सबसे बड़ी चुनौती उनके सामने है, उस भरोसेमंद बनने की जो कांग्रेस की गारंटियों को पूरा करने वाला चेहरा देश की राजनीति के अंदर भी बनाते नजर आएंगे और हिमाचल के जनता का दिल भी इन गारंटियों को पूरा करते हुए नजर आएंगे। ऑपरेशन लोटस के सवालों को नकारने और इसे राजनीति की सियासत का एक हिस्सा बताने वाले मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह ठाकुर एक बात को और हमारे इस इंटरव्यू में साफ कर गए हैं। मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, जल्द होगा, कांग्रेस के भीतर कोई मनमुटाव नहीं और ये सरकार जनता के भरोसे के साथ मिस्टर भरोसेमंद का चेहरा सुखविंदर सिंह ठाकुर का उनकी व्यवस्था परिवर्तन के साथ देखेगी। तो ये थी हमारे इस आज के खास इंटरव्यू की इतनी सी एक छोटी सी मुलाकात। आप बने रहिए Surya Samachar के साथ, क्योंकि Surya Samachar में खबरों का सिलसिला बदस्तूर जारी है।